हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। UP POLICE constable भर्ती, जिसका आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, जिसे लेकर स्टडी विद जीनियस चैनल की तरफ से प्रिंस भाई ने एक ट्विटर कैंपेन का जो शुभ आरंभ है वो करने का प्रयास किया था। इसमें 20 तारीख को सुनिश्चित रखा गया था, लेकिन क्या 20 तारीख को जो ट्विटर कैंपेन है वो चलाया जाएगा? देखिए, अभी हाल फिलहाल में जो मिली जानकारी के मुताबिक मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि अभी ऐसा कोई इरादा किसी का भी नहीं है कि इस ट्विटर कैंपेन को चलाया जाए। हालांकि प्रिंस भाई की जो कोशिश थी वो बहुत बढ़िया थी, लेकिन उन्होंने जो अपनी अगली वीडियो डाली उसमें उन्होंने साफ तौर पे स्पष्ट कर दिया था कि यदि एग्जामपुर, वाईफाई स्टडी, रोजगार विद अंकित, ये बड़े यूट्यूब चैनल अगर सपोर्ट करने आ जाते हैं तो ट्विटर कैंपेन जो है वो इसी डेट में चलाया जाएगा, वरना इसके लिए आगे आने वाले समय में सोचा जाएगा। देखिए, मैं आप लोगों को एक बार फिर से बता रहा हूं कि अगर कोई हितैषी सबसे ज़्यादा यूट्यूब चैनल आ, मुझे लगता है तो वो एग्जामपुर है सबसे ज़्यादा, जहाँ तक मेरी अपनी ओपिनियन है, जहाँ तक मैं अपना जो मत है वो रखता हूँ। छात्रों की सबसे ज़्यादा जो आवाज़ सुनी जाती है ज़्यादातर, और सभी यूट्यूब चैनल जो है उनका साथ देने के लिए सबसे पहले यदि कोई निकल के सामने आता है तो वो एग्जामपुर यूट्यूब चैनल की तरफ से विवेक सर आते हैं। हालांकि और भी छोटे और बड़े यूट्यूब चैनल आते हैं, लेकिन सबसे पहले जो भी निकल के आता है वो एग्जामपुर ही सबसे पहले निकल के आता है। और अभी भी विवेक सर ने ये बोल रखा है कि अगर बच्चों को एज में रिलैक्सेशन या उम्र में छूट नहीं मिलती है तो उसके लिए भी वो बड़ी कार्रवाई करेंगे। और इसका एक सीधा और स्पष्ट आप लोगों को उदाहरण देखने के लिए मिलता है, यूपीएसआई स्कैम के खिलाफ अकेले विवेक सर ने क्या जो आवाज़ थी वो उठाई थी और अकेले दम पे उन्होंने पैसा भी खर्च किया था, ठीक है ना। केस संख्या सैंतीस सैंतीस उसी के अधीन आपके यूपीएसआई के केस को कर दिया गया था। तो पैसे तक उठाने के लिए भी आप लोगों के हित के लिए विवेक सर सदैव तैयार रहते हैं। तो मैं अपनी इस वीडियो के माध्यम से फिर से भाई प्रिंस की तरफ से, जिनका यूट्यूब चैनल है स्टडी विद जीनियस, और अपनी तरफ से भी, क्योंकि मेरा तो हमेशा जो सपोर्ट है वो आप लोगों के प्रति रहा है, हमेशा मेरा यही मानना रहा है कि आपकी आवाज़ सबसे पहले सुनी जाए, बाद में कोई और काम हो। और आपको फिर ये लगने लगता है कि यार फिर जो मतलब आपकी ये बात उठाने लगते हैं, उसके बाद में आप लोग ये सोचने लगते हैं कि शायद इसी को मतलब इसकी नीड है।
इसी को इसकी ज़रूरत है। तो अभी 20 तारीख का जो अभी ट्विटर कैंपेन है उसके बारे में जहाँ तक आ, मिली सूचना के मुताबिक मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि वो आप ये मान के चलिएगा कि स्थगित मतलब स्थगित ही है। क्यों स्थगित है? वो इसलिए स्थगित किया गया है क्योंकि कोई बड़ा यूट्यूब चैनल साथ देने के लिए नहीं आया। अब मुझे भाई प्रिंस की एक बात बहुत अच्छी लगी थी उस वीडियो में, उन्होंने बोली थी कि दो चार चार छः हज़ार लोग हमारी औकात के हिसाब से हमारी जो वीडियो है वो देख लेते हैं, क्योंकि भाई हमारे पास में इतनी बड़ी संख्या में जो पब्लिक है, जो बैकग्राउंड है, जो सब्सक्राइबर है वो नहीं है। ऐसा नहीं कि भाई कोई नॉलेज की कमी है या फिर मतलब कोई आ, और बड़ी जो अड़चन है वो हो सकती है, लेकिन वीडियो देखने के बाद में आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, केवल अपना मतलब ही सीधा आप लोग करने आते हैं। आ, हमारे यूट्यूब चैनल पे ऐसा नहीं कि भाई बस नब्बे पंचानवे हज़ार लोगों ने विजिट किया हो जा होगा, ना जाने कितने लोगों ने विजिट किया होगा, लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया। अगर कर दिया होता तो काफ़ी बड़े अरसे में दोस्त आ, हमारे पास में जो भीड़ है वो होती। तो ऐसे में क्या जो ट्विटर कैंपेन है वो 20 तारीख को चलाया जाएगा नहीं चलाया जाएगा, ये असमंजस की स्थिति बनी हुई है। तो मैं इस मामले में आप लोगों की सो दिमाग में की टेंशन है वो हटाने के लिए आया कि अभी आप लोग ये मान के चलिएगा कि जो 20 तारीख का ट्विटर कैंपेन है वो अभी नहीं चलाया जाएगा। आने मतलब आने वाले समय में आप लोगों को इसके संबंध में सूचना दे दी जाएगी। ये इसलिए नहीं चलाया जाएगा क्योंकि कोई भी बड़ा यूट्यूब चैनल साथ देने के लिए नहीं आया, और जब साथ देने के लिए नहीं आया तो फिर इसलिए ट्विटर कैंपेन को पोस्टपोन कर दिया गया। ये प्रिंस भाई की तरफ से एक कदम था जो कि आप लोगों के नोटिफिकेशन के लिए, एज रिलैक्सेशन के लिए, जो ओवर एज आप लोग दिन प्रतिदिन हो रहे हैं उसके लिए एक सबसे बड़ी जो चिंता है आप लोगों के दिमाग में वो ओवर एज ही है। बावजूद इसके आप लोग साथ देने के लिए नहीं आते, इतना कुछ होने के बावजूद भी, क्योंकि ये उत्तर प्रदेश है, अगर ये कोई और प्रदेश होता या हरियाणा होता या आप पंजाब देखते तो शायद बहुत कुछ हो गया होता, ये वैकेंसी भी अब तक बाहर आ गई होती। ये क्योंकि यहाँ का जो युवा है उसके अंदर मतलब बर्दाश्त करने की ताकत है। तो मैं यही कहना चाहूँगा, आगे आने वाले समय में जैसे या तो हमारा यूट्यूब चैनल इस विषय में कोई कदम बढ़ाता है ट्विटर कैंपेन के, या फिर आगे आने वाले समय में कोई बड़ा यूट्यूब चैनल साथ देने के लिए आता है तो इस विषय पे विचार किया जाएगा। देखिए, सदैव आपके लिए आपकी सेवा में तत्पर, क्योंकि हम जो भी कुछ है आप लोगों की वजह से ही है, ठीक है ना। नब्बे पंचानवे हज़ार ही सही, लेकिन आप लोगों का एक सपोर्ट और एक विश्वास ही है, क्योंकि भाई हम अकेले क्या कर सकते, कोई भी अकेला कुछ नहीं कर सकता। ये तो वक्त वक्त की बात होती है भाई कि शुरुआत में मीठी मीठी बात बोल के पब्लिक इकट्ठी कर ली, अपने पास में यूट्यूब चैनल बड़ा बना लिया, फिर उस पब्लिक के काम ही ना आए तो भाई क्या फ़ायदा इस प्रकार से जो बाहरी आडंबर ढोंग प्रपंच रच के एक बड़े लेवल पे पहुंच के उसके बाद में आप लोगों को भूल जाए, क्योंकि जो भी कुछ है, जो भी है, वो सभी आपकी बदौलत ही है। चाहे वो कितना ही बड़ा कितना ही छोटा यूट्यूब चैनल वाला क्यों ना हो, आप हैं तो वो हैं, आप नहीं तो वो नहीं, आप हैं तो हम हैं और आप नहीं तो हम नहीं, क्योंकि हमारा अस्तित्व ही आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो भाई देखिए, मेरे तो सपोर्ट आजीवन, मतलब जब तक भी मैं यूट्यूब पे हूँ, काम कर रहा हूँ, आप लोगों के साथ ही रहेगा। और हमेशा जो सपोर्ट रहा है वो अच्छाई के लिए, और बुराई का हमेशा हम लोग विरोध करते हैं और करते ही रहेंगे, चाहे आप लोग हमें कुछ भी बोलें, डजेंट मैटर, फ़र्क नहीं पड़ता। तो कहने का मतलब ये है कि अभी आप लोग और इंतज़ार करिए कि वैकेंसी पता ना कब तक आएगी। इतने टाइम में ये लोग दो कोर्स और लॉन्च कर देंगे यूपी कांस्टेबल के, क्योंकि इनका तो काम है, इनको तो पता है वैकेंसी जितना ज़्यादा डिले होगी, नया कोर्स, एक और नया कोर्स, फिर डालो सात सौ पाँच सौ रुपये, फिर दो इनको, फिर ये ज़मीन खरीदेंगे, आईफोन गिफ्ट में देंगे, है ना। तो कहने का मतलब ये है, मैं इतना कहने आया हूँ आप लोगों से कि भाई अगर आप लोग मतलब ये है कि इनको एक बड़े लेवल पर बैठा सकते हो तो इनसे ये तो बोल दो भाई हमारे लिए एक ट्विटर कैंपेन चला दो, क्योंकि इनके चलाने से बहुत कुछ हो जाएगा। क्योंकि अभी ये डरे हुए हैं, एक बार ट्विटर कैंपेन चलाने पे मतलब वो नहीं आ गया था, ऑब्जेक्शन नहीं हो गया था, जब से किसी ने कदम नहीं उठाया उठाया है तो हमने तीन से चार बार ट्विटर कैंपेन चलाने की कोशिश की है और चलाने के बावजूद में सूचना भी निकलवा दी है। एक छोटा ही ट्विटर कैंपेन क्यों ना चले, सरकार इस समय इतनी ज़्यादा गहमा गहमी में है कि एक छोटे से ट्विटर कैंपेन पे भी ये लोग न्यूज़पेपर में खबर डाल देते हैं। और इसका एक रिजल्ट पिछले दो हमने जो ट्विटर कैंपेन चलाए थे उससे मिला था हमें, है ना। हम सोच रहे थे भी छोटे पैमाने पे चल रहा है, लेकिन वो तो अगले दिन ही सूचना आ गई, फिर उसे लेके हमने ट्विटर कैंपेन चलाया, दूसरे दिन सूचना आ गई कि जी उनको लगता है कि कोई ऑब्जेक्शन ना कर ना करने लगे, क्योंकि काफ़ी लंबा अरसा हो गया, ज़्यादा दिन झूठ बहकाया ही नहीं जा सकता इस विषय को लेके। तो देखिए मैं यही कहना चाहूँगा, बीस तारीख का भी आपका जो ट्विटर कैंपेन है वो पोस्टपोन्ड है, आगे आने वाले समय में आप लोगों को सूचित इसके बारे में कर दिया जाएगा, ठीक ना। और जानकारी आप लोगों को अगर कोई होगी तो प्रिंस भाई खुद भी दे देंगे और अभी हम भी आप लोगों तक जो सूचना है वो पहुंचा देंगे। चलिए, जय हिंद, वंदे मातरम।